दोस्तों, कई दिनों से आप लोग सोशल मीडिया पे देख रहे होंगे, ये आरती छोटू का जो मामला है उसको लेकर कई सारे वीडियो भी बन रहे हैं। कई मीडिया वाले जाके, जब से आरती के पिताजी जेल से बाहर आए तब से कई मीडिया वाले जाते हैं और उनका इंटरव्यू लेते हैं, कई बातें अपनी ओर से बोलते हैं, जो उनके आरती के पिताजी के वकील हैं उनसे बात करते हैं, उनसे बहुत सारे बयान लेते हैं और आप सबको देखने को मिलता है। उसके बाद आरती और आरती के जो पति हैं, शायद मन्नू नाम है, वो भी वीडियो बनाते हैं और सोशल मीडिया पे लगातार अपलोड करते हैं। ये कहना जरूरी नहीं है कि आरती और छोटू का क्या मामला था और उस मामले को लेकर कितना विवाद हुआ, आरती कितना वायरल हुई। पूरे देश नहीं, पूरे बिहार नहीं, पूरे दुनिया के लोग आरती और छोटू के इस मामले को देखने के लिए, समझने के लिए, सुनने के लिए, जानने के लिए बेचैन रहा करते थे और आप सब लोग सुनते भी रहे। लेकिन आश्चर्य की बात तब होती है जब मैं भी आरती और मन्नू का एक वीडियो देख रहा था। मैं ऐसे आज तक कभी भी आरती छोटू के मामले को लेकर रिपोर्टिंग नहीं किया हूं। जिस समय यह मामला उछाल में था उस समय बहुत सारे हमारे दर्शक लोग कहते थे कि आप क्यों नहीं उठाते इस मामले को, लेकिन मुझे उचित नहीं लगता था। लेकिन रहा तब नहीं गया जब आरती और मनु एक वीडियो बनाते हैं और वो कहते हैं कि ये दस कौड़ी के मीडिया वाले हमारे घर पे आके पूरे दिन बैठे रहते हैं, हम परेशान हो गए, हम बेचैन हो गए, हमको तबाह करके रख दिए, ऐसा लगता है कि हम लोग जी नहीं पाएंगे। पूछना नहीं चाहिए, लेकिन मैं आरती से पूछना चाहता हूं कि आप किसको जीने की बात करते हैं? जो जीने लायक था वो तो चला गया, आप किसको जीने की बात करते हैं? आप लोग तो जी ही रहे हैं, क्या परेशानी है, क्या परेशानी है? और मैं निवेदन करना चाहूंगा उस मीडिया वाले से भी, आप अपने सम्मान को समझिए, आप अपने इज्जत प्रतिष्ठा को समझिए। इस तरह से बेइज्जती हो रही है आपकी और फिर भी जाके आप बैठे हैं। एक बात करने के लिए आप वहां पे दो दो चार चार घंटे बैठते हैं। बहुत सारे मुद्दाएं हैं हमारे देश में, हमारे बिहार में, हमारे जिला में, आपके समाज में बहुत सारी मुद्दाएं हैं। आप उसको लेकर उसको उठाइए जिससे गरीबों का कल्याण होगा, जिससे पीड़ितों का कल्याण होगा। आरती अब पीड़ित नहीं है, उसे परेशानी की कोई बात नहीं है। बहुत सारे वीडियो उनके वायरल होते हैं, बहुत सारे लोग उन्हें देखते हैं और पैसे भी कमाते हैं वो। तो अब किसके चक्कर में आप पड़े हुए हैं? खास करके ये निवेदन करने के लिए मैं आज आप सबों के बीच आया हूं। खास करके जितने भी मीडिया वाले हैं जो वहां पे लगातार पहुंच रहे हैं और उतना बेइज्जती सह के भी आप उनसे इंटरव्यू लेते हैं, दो मिनट बात करने के लिए आप बेचैन रहते हैं और वो कहती रहती है कि ये मीडिया वाले दस कौड़ी के मीडिया वाले आके मेरे मुझे परेशान करते हैं, दिन रात तबाह करते हैं। ये आरोप क्यों लेते हैं आप अपने ऊपर? बहुत सम्मान होता है, खास करके जो ताकत आपके पास है ना, आप उसका सही उपयोग करिए। विशेष आरती और मनु को मैं नहीं कुछ कहना चाहूंगा क्योंकि उन्हें बहुत कुछ जनता कह रही है और कहीं ना कहीं जो जनता कह रही है वो समझ भी रहे हैं, देख भी वो रहे हैं, लेकिन उन्हें सही लग रहा है वो कर रहे हैं।
क्या होता है अनुशासन, क्या होता है पिताजी या माताजी या परिवार का जो गार्जियन होते हैं उसका आ, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है बच्चे के प्रति, वो आरती के पिताजी लोग निभाए थे, तो इसके लिए उन्हें जेल जाना पड़ा। बाकी इस पे अगर कुछ भी मैं चर्चा करूंगा मुझे नहीं लगता है कि वो उचित होगा, है ना। और फिर से मैं आप सबों का कान पकाऊं ये मुझे अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए मैं इस पे चर्चा नहीं करूंगा। लेकिन मैं पुनः निवेदन करना चाहूंगा, हमारे राज्य के, हमारे देश के, हमारे जिला के जो भी मिडिया वाले हैं, जो भी मिडिया वाले हैं और जाते हैं वहां पे बैठे रहते हैं, बस दो मिनट बात करने के लिए मैं उनसे हाथ जोड़कर विनती करूंगा कि आप अपने सम्मान को समझिए। और मैं पहले भी बताई कि बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं जिसको आप उठा के आप पीड़ितों की मजबूरियों को आप दूर कर सकते हैं, पीड़ित गरीबों के आवाज बन सकते हैं जिनका आवाज सुनने वाला कोई नहीं होता है, समझने वाला कोई नहीं होता है। आप इसके पीछे भागिए। और जो फेमस है, जो खुद बहुत बड़े बन चुके हैं, उन्हें अब किसी की जरूरत नहीं है। थोड़ा इस, इस पे ध्यान दीजिए और आप अपने सम्मान को समझते हुए आप अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़िए और जिसके लिए आप इस क्षेत्र में आए हैं, जिसके लिए आप ये काम कर रहे हैं, उसको समझते हुए आप अपने कार्यों के प्रति आगे बढ़िए। बस आज इतना ही निवेदन करना चाहूंगा। तब तक के लिए जय हिंद।